मंदिर में धुजा का बहुत महत्तु है जैसे की आपके सिरपर बाल होते हैं सिर हो और आपके सिरपर बाल ना हो समझा रहا ना? तो जिस तरह से आप सुन्दर ताको पराप्त नहीं होते हैं उसी तरह से मंदिर हो, शिखर हो और उनके उपर धोजाएं ना हो तो वो मंदिर सुन्दर नहीं लगते हैं मंदिर के उपर धोजा होने से ही उस मंदिर की ये पैचान होती है कि ये मंदिर कौन सा मंदिर है किन का मंदिर है और मंदिर में आने वाले बहुत से लोग दूर से ही देख करके पता लगा लेते हैं कि यहां पर कौन से मंदिर कहा है धुजा के माध्यम से मंदिर की अपनी विसेस्ता भी बढ़ती है और समाज के अंदर भी एक बहुत अच्छा बातावरण भी बनता है धुजाओं के प्रभाव के माध्यम से ही आप समाज के प्रभाव को समझ सकेंगे इसलिए अगर मंदिर कभी भी सिखर पर धुजाओं से रहत है तो उस मंदिर में कभी भी या उस मंदिर की समाज में रहने वाले लोगों के अंदर कभी भी धर्म कारे के प्रती जो उस्सा होना चाहिए वो नहीं आपको देखने को मिलेगा वह उस्सा है आपको धर्म धुजा के फल के माद्यम से ही प्राप्त होगा इसलिए आप धुजा का महत्तु समझें